ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई श्रावण मास्तनी वधू एक पवित्र साजे गवान शंकर नो बोले नात्नो महिमा करवा मते आजे एक वधू शिवलिला निवाद आपणे करी शो गया वकते आपणे चर्चा करी त्यारे कोई यह मने पूछु अतो के बदाज भगवानों ना बेसना आसन पर होई छे तो शंकर भगवाननू लीग नीचे केम होई छे प्रश्णनो जवाब आजे आपणे अपणे छे अपणे आजे जे चच्चा थशे माथ ही उमानु छो कि जेम्णे प्रश्ण उपस्तित करें तो एम देनो जवाब मड़ी जेशे सामान निरित्य आपणे जोईए छे के बगवान जेते मंदिर मां मुर्ती स्वरूपे विराजमान होई चुए भगवान अन्षवर्राए होई के राधाक्रिश्न होई ये मुर्ती स्वरूपे मंदिर मां विराजमान होई छे केटलिक जग्याए माँ शक्तिनी मुर्तियों होई छे क्यांक एनु यंत्रपन पुझाए छे भगवान शंकर ने लागे वोड़ गेशे त्यांसुदी शिव ने लागे वोड़ गेशे त्यांसुदी येना बेज स्वरूप छे शिव जी साकार सरूपे पड़ विद्यमान चे विद्यमान बने चे पुझाई चे औने निराकार सरूपे पड़ पुझाई चे शिव नी मुर्ति एमना साकार सरूपनु प्रतिक चे आपे नटराजनी मुर्ति जो ये शे भगवाल शिवनी मूर्ति एम न साकार स्वरुपनु प्रतीक छे अने शिवलिंग एम न निराकार स्वरुपनु प्रतीक छे आ बन्ये स्वरुपे शिवनी पुझा थाई छे अब अन्य स्वरूपे शिवनी पुजा वस्त्र, गंद, पोष्प, दूप, दीप, पुड़ा, शाक वगेरे वान्गी युक्त बात-बातना भोजन दरावी ने नईवेद्य रूपे समर्पित कराई ज़ए शिवने सणगार मा छत्र, ध्वजा, पंखो, चमर, तेमना अंगो सहीत नी राजो पचार शिवलिंग अने शिव मुर्ती बन्ने नी पुजा थाई शके छे शोर्षो पचारे पढ़ पुजा थाई शके, राजो पचार पुजा पढ़ थाई शके बुढ़ वात यहती के एक वखते सनत कुमारे नंदी केश्वने प्रश्ण पुछो के मुर्ती मां सर्वत्र देवो नी पुजा थाई शे पर तु भगवान शिवनी पुजा मुर्ती तेमाज लिंग बन्ने मां केम थाई शे अने जवाब मां नंदी केश्वरे कई होतु के भगवान शिव ब्रह्म रूप होवाने कारणे निश्कल एटलखी निराकार केवाई चे स्वरूप दारण करे त्यारे ए स्वाकार केवाई चे कालेज अपने चर्चा करी हाती के शिव जी नी जान हिमवान ना त्या पहुची त्यारे तो शिव जी भभूत चोलेला स्वरूपे ने ए रिते जोईने पारोथी जीना माता तो डगाई गया ता क्या हो मुरती हो और नी सातेमारी दिकरीनो जन्मारों कही रिते जशे पाँ पछी जारे शिव पतानू मोहक स्वरूप प्रगट करियू त्यारे खुद मैंका पण अंजाई गया पारोथी नी माता पण अंजाई गया तो शिव साकार स्वरूपे पण अस्तित्व माँ चे प्रश्णाई चे के लिंग नी पुझानू महत्वशू चे जे गईकाले प्रश्णा पुझायों के लिंग जमिन पर केम प्रस्थापित करवा हमावे चे मूढ एनू कारणे छे के शिव जी एक तेजों माई पुझना स्तंब तरीके प्रगट था है यहनो आदी नो तो अंत नो तो भगवान विष्णुए वराश्वरूपे पत्राल माँ खोदियों क्या एनू मूढ नहीं देखायों तेज स्वम्नों ब्रह्माजी उपर सुधी यहनो ताग पम्वानो प्रहत्न करियों नहीं पामीशक्या अने एक आडवात करी लो क्या विष्णुभगवाने तो स्विकार्यों क्या आनो मने मूढ जड़ियों नथी पन ब्रह्माजी जूठू बोले यहमने कईू कहा आ तेज पुञ्जिनों जे स्थम्ब छे यहना शिकर सुधी वो जईया यह अने यहना शिकर पर एक केतकी नूँ पुष्प छे अने आ ब्रह्माजी नी खोटी वात नी केवड़ा यह साक्षिया पी केतकी इड़ले केवड़ो अने एना थी कोपाई मन्थईने शीवजी यह ब्रह्माजी नी श्राप आपयो के तमारू क्यां रूं क्या मंदीर नहीं बने पुष्कार शिवाई ब्रह्मानू बन्दित वने की जुआ नहीं मल अने सजारुपे केतकी एटले केवडाने श्राप आपे हो के तारी कोई पन उपयोगी ता मारी पुजामा नहीं लेवाई खूब केवडों करगर्यों विननती करी भगवान मारा पर आटलों कोप सुकरवा करोछो ब्रह्मा जी एक युँ एटले मेतो टापसी पुरी मरोशू वाँ उन ब्रह्मा जी ने पन नाराजनों तो करी शकतो त्यारे शंकर भगवाने ने कई उके सारू वर्षमा एक दिवस मने केतकी थी केवडा थी पुजी शकाई शे अने ए दिवस ए आपणी बेनोजे व्रत करे चे केवडा थी जनों एक ज दिवस शिवने केवडो अरपन करी शकाई छे आ एक दिवस शिवाये क्यारे पड़ शिवनी पुजामा केवडो अरपन करी शकातन थे वली पाचा मोडवात पर आविये आखिये घटना घटी त्यार पची ब्रह्माने विष्णु अत्यांद नम्रभावे शंकरने प्रणायम करीने बाजुमा उभारे विवित पवित्र वस्त्वती तेमनों पुजान करिऊ अने त्यारे जोकवे शंकर एटले आशू तोष पन चे अने आशू रोष पन चे जल्दी थी गुष्णे पन थाई जाए जल्दी थी प्रसन्य पन थाई जाई त्यारे श्रीवे प्रसन्य कई नेमने कई हो कि आजनों दिवस महान दिवस चे अने त्याम आ बन्ने महानुभाव आपए बन्ने देवतावे मारों पुजन करिऊ चे एटले हुँ तमारे थी प्रसन्य थाई जो अजनों दिवस खूप सरस दिवस चे अने आ कारण थी हवे थी आजनों दिवस ए अती पवित्र दिवस अने शिव पुजन अने शिव उपासना माटे नो खूप सुयोग्य दिवस गणा शे अने इए दिवस हवे पछी ये तिथी शिवरात्री तरके जानीती बन शे शिवरात्री ये शिव पुजन नो शुँ महिमा चे शिवनी उपासना नो शुँ महिमा चे ए वात अईया स्वयम शिवे पोते कई छे ब्रह्मा जीने ने विश्णो जीने के आ अत्यांत शुभ तिथी छे शिव पुजा माटे अने शिव भक्ती माटे ए अत्यांत योग्य तिथी छे एटले जे कोई शिवरात्री ने दिवसे निराहार अने जितेंद्री रही शक्ति आनुसार शिव नुँ पुजन करे येने अत्यांत लाबदाई फढ मले कई दीते करवानु पुजन निराहार अने ति वुख्या अने जीतेंद्री रही वानु इंद्री विकारमा फसायली ना होईजी भगवान नी आरद्ना कत्ता कत्ता कोईनो इसामले अनो बाक्कि होए त्या मन भटक तो हेतनी चाले इंद्रियों पर काबू राखी निराहार रही अने आदि उसे शिवनी जो उपासना करवा में आवे तो ये व्यक्ति जे शिवरात्री नादि उसे शिवनी पुझा करे चे एने लगाता राखू वरस शिव पुझा करवा थी जे फढ़ प्राप्त थाए ते फढ़ शिवरात्री नादि उसे शिवनी पुझा करवा थी प्राप्त थाए चे माक्षर मासमा आद्रा नक्षत्र युक्त पुर्णी मा अथ्वा प्रतिपदा जे आधिवसे शिवना दर्शन करशे ते शिवने कार्तिके थी पड़ अधिक प्रिये थाशे केम आधिवसे माक्षर महिनो आध्रा नक्षत्र युक्त पुर्णिमा अथवा पड़वे प्रतिपदा आधिवसे जोती स्थम प्रगट थाए तो आधिवसे शिवे पोते तेज़ पुंजना रूपे प्रगट्टी करण थाए तो अने माटे आधिवसे जे शिवनु आराध न करे शिवनी पुजा करे, पुजा अर्चनाथी शिवने प्रसंद करे, तेने ए व्यक्ति कार्थिके करता पर शिवने वधारे प्रसंद थशे, कार्थिके टरे भगवान शंकरना पुत्र आप जानों छो, और कार्थिके माटे माबापने थोड़ूक वधारे लागनी होए, काया क गणपती जी गमेत्यम करने प्रदक्ष्णाकारी ने पढ़नी किया, पड़ कार्तिके माटे पड़िये, अमेशा मावापनी लागनी, जे दिकरों कहीं गुमावे छे, तेना तरप विशेश होई छे, येले कार्तिके इन्ने जेटलो शिवने प्रिये थे शे, कार्तिके तेमन स्वरूपे, अने साकार येटले मूरती स्वरूपे, जया मूरती से जे प्रश्न पुछाये तो येनों जवाब के जया मूरती से, त्या भग्वान मूरती स्वरूपे पुजाये छे एननु आसन होए, पढ़ अहिया तो शिव लिंग येटले निराकार दिक שלुपे तेज Most सम्ना स्वरूप मांच, यहनु तलियू पन खबर नथी, यहनी टोज पन खबर नथी, अने एटला माटे, यह जमिन पर छे युँ न मांशो, जे शिवनू स्वरूप छे, यह चेक पाताल सुदी, अने उपर छेक ब्रह्मान सुदी, व्याप्त छे, अने एटले, यहने कोई बेसना नी जरूर नथी, कारके बेसना शक्यत नथी, यहने तमें कोई गादी उपर बेसारो, यहनो मूर छेक पाताल मां उण्डे सुदी चे, यहनों ताग कोई पामी शक्यों नथी, विष्णु भगवान स्वयम वरास्वरूपे खोता-खोता छेक पाताल सुदी गया, ये पण ताग नए पामी शक्या, ब्रह्मा जी, येना तोचनो ताग पाम्बान प्रःत्न करे हो, ये पण नई पामी शक्या, येकले आ शीवनू शरूप जे छे, ते माकाल छे, मोर्तिस वरूपे जया पुजाए छे, तिया साकार सुरूप छे, औने लिंग तरीके प्रश्ण फरी एक वार काऊ छो के यहने जमीन पर न थी एच एक पाताल सुधी छे जमीन पर छे उत अपने मानिये चे अबै आ शीवनी वाद करी शाहं मिनो चाले चे आअज तमे जोता आ चाशो कोई तढ़ाव ना की न खिर नदी जे जमिन माथी स्वयम पेजा थे युए, सितपूर्णा मित्रों ने खबर अशे, भगवान वटेश्वान नो मंदिना दर्शन करवाज़े स्वयम भूलिंग छे, जाते प्रसंद थेलो, प्रगट थेलो, हारिज ना मित्रों ने, पाट्टन ना मित्रों ने, चानस्मा ना मि खबर अशे, क्याडिया मादेव नुझे लिंग छे, ते स्वयम भूलिंग छे, सितपूर्मा आवा अनेक स्वयम भूलिंग मादेव ना छे, तो आ जाते प्रगट थेलो, भगवान छे, ते स्वयम भूलिंग छे, बिजू छे, ते बिंदू लिंग छे, त्यार पशे स्थ लिंग एकज मात्र स्थापित लिंग छे, बाकीना अग्यार स्वयम्भू लिंग छे, स्वमनात लिंग नी शापना चंद्रे करीती, अने एना माटे ना कारण होता, चंद्र एटले सोम, नाथ, एटले मालिक, भगवान, एनो राजा, एटले चंद्र जेने पूजय, तिये श एटले सोमनात, चंद्रनानात, एटले स्थापित लिंग छे, चर लिंग अने गुरू लिंग, सदाशिवनी शोडशो पचार थी, एटले के आवाहन, आसन, शोडशो पचार एटले शू, आवाहन, आसन, अर्ग्य, पाध्य, आच्मन, स्नान, गंध, वस्त्र, दूद, आर्थी, पान्र बिढू, नमसकार, अने विसर्जन, आ सोल प्रकारे श्िवने आपड़े आरा धिये, ता आरे आ सोल प्रकार्थी, शोडशो प्रकारे पूजन upsyn केवाहन, आने पछी, पूजन बाद, मंत्रों चार करवा, ओम नमस्षिवाय, ओम नमस्षिवाय, ओम आवाहनामी, स्थापयामी, तारू स्थापन करऊ चुल्ए, आवाहन करो स्थापन करवा में असा नापो, पछी, अर्ग्य, पाध्य, आच्मन, स्नान, गंध, वस्त्र, दूध, पुष्प, दीप, नैविद्य, आर्थी, पानवीडू, नमसकार अने विसर्जन आ सोल प्रकारे पुजा करिया पछी आपड़े ओम नमस्षिवाईनों जाप करवारोचे एमा आ पार्थिव शिवलिंग एक प्रकार से के जना प्रुजन्थी अनेक लोकों सिद्धी पाम्या चे बधा प्रकार नी मुर्तियों मा पार्थिव एटले शू पार पार्थिव शिवलिंग एस रेुज चे पार्थिव लिंग नी आरात्ना पवित्र, धन्य, आईूश वधारणारी, संतोष और आनिंद ने पुष्टियाप्नारी तथा लक्ष्मी नों वधारो कर नारी चे पार्थिव लिंग नी पुजा करो तो एना थिद्धान्य शान्ती ने संतोष मा वधारो थाई ये पार्थिव शिवनी पुजानों महत्वाच छे तेथी जने माटे शक्या छे तरणे शाण मैं नादर्म्यान आ पुजा करवी जोई ये पार्थिव लिंग अखंड अज बनावाई ये खांचु आवी तुटिव होई ये खंडित लिं पुजा करवा थी भुझ फटल्क मलतो नाथी तो पार्थिव लिंग मित बनावा प्रस्भ ये थाए कि पार्थिव लिंग आजुबाजुनु जे वातावरन छे ते पवित्र होँ जोईए यजमान जे आ विधी करवा बेशे चे तेनी देशुद्धी आचार शुद्धी और विचार शुद्धी त्रणे होँ जोईए जे मंत्रोच्चार थी भुदेवा विधी करावे चे तेनी पण देशुद्धी आचार शुद्धी और मंत्र शुद्धी होई जो अयोगिरी ते मंत्रोच्चार करवा मावे क्या मंत्रोचार मा भूल होई उच्चार शुद्धी ना होई तो ए पातक लागे छे माटे आ विधी पुरोहितने पन आटलीद लागो पड़े छे अने छेवटे येतू शुद्धी होवी जे कल्यान हेतूती करवा मा वेलो यागन ये दैवी यागन केवाई छे यहनु फ viciousना कल्यान गल्यान, अक्षाश्वपन करताद है कोई पन मलीन हेतु थी करवा मावेलो यग्न ये छेवटे खराब फड़ापे छे माँ भारतमा द्रोणनी हत्या करवा माटे द्रोणने मारवा माटे द्रुपदे मलीन हेतु थी पुत्रप्राप्ति नो यग्न करे होतो येन्य पूतरप्राप्टी तो थाई पर सा थेियं यग्रकुंड निकली शामा ए द्रऊपदी और जेवी यग्रकुंडी मांधी बार निकली त्यारे याजमूनी आगाही करिएती के दुरूपत क्षत्रियों ने महासंहार नो कारण तारा त्या पेदा थाई चुकी छे एटले हेतु शुद्ध ना होई तो यगन फोल पन महासंहारक बनी शके छे यहनों उत्तम डाखलो यह माभरत छे एटले हेतु शुद्धी होई जोई पार्थियों लिंगनी पुजा क्यां करवी तो नदी तड़ाओ पर्वत केशिवाले माँ पुजा नो विधान छे आ शक्के ना होई तो घरे पड गाईना चान थी लिपी गाउमुत्र थी पवित्र करी दर्भ विगेरे मूकी औने गंगा जडनी चाटना करी यहने पवित्र बनावी ए रूम ने ओरडा ने अने त्याँ पन तवे पार्थियों लिंगनी स्थातना करी शको पिपलाना ज़णना जडनी माटी के पवित्रस्थाननी माटी थी अखंड शिवलिंग बनावा जोई शिवपुराणमा कईया रंगनी माटी लेवी कोणे त्यानू परणवणा चे शिवपुर्यमा काया प्रमाणे ब्राम्मन माटे सफेत, क्षत्रिय माटे लाल, वईश्य माटे पीडी, शुद्र माटे काली, माटी थी शिवलिंग बनावनु विधान छे पार्थिवलिंग नी पुजा नो खास महिमा आये छे, जो इनी विधोक्त विधी थी पुजा थाए, अने ओम नमस्षिवाय मंत्र थी पुजा सामगरी ने शुद्ध करी, शिवलिंग ने अरपन कराए, ओम हराय नमह नुँ उच्चारण करी पार्थिवलिंग निर्माण ओम हराय नमह, ओम हराय नमह, ओम हराय नमह, त्यार पछे, ओम महेश्वराय नमह, बोली पार्थिवलिंग नुँ निर्माण करो, इन माटिने गुंदर्ण नना शिवलिंग बनाव, ये वक्षे मनमा जाब चालतो जोई, ओम महेश्वराय नमह, ओम महेश्वराय नमह, ओम म प्रतिस्टा चे, ये वक्षे ते बोलवाना मंत्रा चे, ओम शंभवे नमाह, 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 ओम शं पुलिंगने स्नान कराऊ और ओम नमस्षिवाय बोली शिवजी नी पुजा करवी और पछी ओम पशुपतये नमाह यह बोली और काई बूल्चु करही गई होए पुजा माँ तो पुजा नथी जाने तो विदी नथी जाने तो मंत्र नथी जाने तो में भक्ती थी महारा थी पुजा थी विश्ष्ट फड़दी प्राप्ति थाए चने वां कल्यूग मां तो तातकालिक फड़ा अपनरिया पुजा से पार्थी शिवलिंगनी पुजा थी कोटी कोटी यग्नानू फार्ण माले छे बोग और मोग साप्नार पुजा थे पार्थिवलिंगनी पुजा नो एक अनेरू महत्तव थे अने पार्थी लिंगनी पुजा थती होय त्यारा दर्शननूपर विशेष महत्तव थे एक ख्याल राखो के पार्थिव लिंग बनाविला होई क्या पवित्र रिते कोई एनी पवित्र ता हणाए तिये रिते कशू नहीं थो जोई आटली वाद आपने ध्यानमा राखोई जोई ये पवित्र स्थल छे शीवनी साक्षात्या हाजरी छे मानीने पावनाथी जे दर्शन करे छे ये अने रुफळ आ पार्थिव लिंग नी पुजा आपे छे तो आपे वाद करिये शुक्रेश लिंग आ अन्यक विशिस्त इत्यास छे देवना गुरु ब्रहस्पति आने दानवना शुक्राचारिये तो ब्रुगुन अन्दन शुक्राचारिये वाराणसी मा जैने वाराणसी मा कौन बेशे विश्वनाथ अपड़े द्वादिश जोति लिंगनी पन वाद करिये तो सवरास्ट्रेसोम नाथम चर सीशैले मलिकार जुनम उज्याईना महाकालव ओमकारम अमलेश्वरम परल्यावईज नाथिम चर दाकिन्याभी मशंकरम सेतु बंधेतु रामेशम नागेशम दा रुकावने वारन वारनस्यातु विश्वेशम त्रम्बकमग उतमीतते हिमाले तु केदारम दुरुषमेशम तु शिवाले एता नीद्वादश नामा नीसायम प्रात पठेनर सप्त जन्म कृतंपापम स्मरनेन विनश्यति वारनसीम साक्षात भगवान विश्वनात नी उपस्थितिव यम ध्यान दाता तब करिऊ अने ये वखते मने त्या एक शिवलिंग नी सापना करिऊ यानी सामय एक परम रमणिय कूप एले कूओ तैयार करिऊ अने पछी एक शिवलिंग ने एक लाखवार पढ़िया भरी पंचामरुत तता गणाबदा सुगंधी द्रभ्योती स्नान कराई सुगंधिम पुस्ठी वर्धनम कईये चे ना पड़ि उरुवार उकमियो वन्दनात पुर्तिवर मुक्षिम अमरितात त्रंबक मंत्रमा आवे चे तो सुगंधी द्रभ्योती येने स्नान करेऊ पछी पृति पृति पुर्वक चंदन यक्ष करदा में कपूर अगुरु क पस्तुरी, कंकोल बदा एक्ठाकरी ने लेप बनावाई यहने कंदर पुकेवाई ये लेप अरे सुगंधित उबतन नो ए शिवलिंग पर अनुलेप करेऊ अने त्यार बाद धतुरो, करेण, कबाल, मालती, नाक्यसा जव विवित प्रकार ना फूलो अने पल्लवो थी श पाँच अजार वरस्तु थी आ सत्यूग नी वाद चेटले एवखते मानस नू आयुष्य यहनी मर्यादर नो थी पाँच हजार वरस्तु थी यहने भगवाणनी आराध्या करी पड़ शीव जी गमिते कारण हो यहने वर्दान अप्य तैयार थया नई यहने दूस्त अने घूर नियम नो आश्रो लिदो शुक्रे इंद्रियो सहित मनना अत्यांत चंचरता रुपी महान दोश ने वारम वार भावना रूप जल थी प्रक्षा लिद करी दिया विले अंदर ना दोशो नू यहने प्राइस्चित करी विजा एक हजार वरस्तु थी गया पिनाकदार तमें तो तपस्या ना निदीनों खजान अशो केटली तपस्या करी तमें वह तमारा तप्ति प्रसन थायो चुँ अने वह प्रिती पुर्वक तमारा बधाज मनोरत पूरा करी शुक्रे शुक्रा चारिये शिवजी ने कई वह तमारो पावन भक्त चु आपने मरमटी प्रसन थायो चुँ तमने पुत्र रूपे जोवा मागो चुँ तमारो बधे कशुए अशक्य ना थी तमें आस्थी मारा उदर्मा प्रवेश करी जाओ और मारे श्रेष्ट इंदिये माक्ती निकली और पुत्र रूपे जनमा धारान करो मारी पासे जे म्रुद संजिवनी नमनी निर्मल विद्या चे येनुच पोताना महान तपो बलती निर्मान करी और महामंत्र रूप विद्या येमने शुक्राचारी निकली प्रवेश करी अने पछी येमने कईू के तमे जारे पुत्र रूपे प्रगण थाशो त्यारे तमे आकाश्मा दिदिप्त्वन तारा रूपे स्थित थाशो शुक्राण तारो छे तमारू तेज सुर्यने अग्रीना तेजनी अथिक्रमन करशे तमे ग्रहोमा प्रधान मनाशो बदीज नन्दा तिथी हो एटले प्रतिपदा छट ने एका देशी तमारा सहयोक्ती शूप थेची छे गमेते वी तिथी होई पढ़वे होई छट होई के एका देशी होई ये सिद्धी प्राप्त जया शुक्रेश नू लिंग छे ते भगवान काशिविश्वनातना सानीद्यमा शुक्राचार्य द्वारा स्थापित थेलू छे येनू पूजा अर्चन विधी करवानू एक विशिस्त महत्व छे एटले आजे आपणे जे प्रश्णो काले आपणा म इस्तुने बाजोमा बेसारी औने प्रिति पूर्वक्यमने कईउ क्या आजनी ती थी बहुँच पवित्र गडाशे शुक्रेश नू लिंग काशिविश्वनातना सामे कई रिते प्रस्थापित थायू औने शुक्राचारिय ने भगवाने शुव वर्दाना प्यो तेनी प शुवना निराकार स्वरुपनी बद्धी जवात्वा प्रयावरी लिदीश। अपने भाव स्वरुपनी शुव गडी ने लिंग स्वरुपनी शापना करिये चे ते शिवनो अकल स्वरुप यहले निराकार स्वरुप छे अने टले यहने कोई आसनी जरुण ना थे मने लागे छे कि आवाद अपने जे गईकाले प्रश्ण पूछो तो जे जे मने पूछो तो एमने अने बिजाने बद्धाने आवाद स्वरुपनी बेठा होई त्या एमने गादी होई आसन होई बदू होई आखोई शिवनी उत्पत्ति निराकार स्वरुपे लिंग, स्वरुपे जुदी रिते थैलीज एटला कारने यह जमीन पर ना थी पंचेक पाताल थी पर उंडे यहनों अस्तित्व छे आपड़े आजे बने लागे छे के भगवाननी पूजा शोडशो पचार पूजा में शुथाई एनी वाद करी पार्थिव शिवनी पूजा करवाथी शुव मले एनी पन वाद करी शिवरात्री नों शुव महात्मा छे ते नी पन वाद करी आजना दिवस्पूर्तु बने आटलू चर्चा करी ते भगवान शीव ना निराकार स्वरूपने लगती बद्धीज बाबतों नी वाद आपड़े करी छे हवे अंते नानू भजन भगवान याद्तो करवा पड़ेने भगवान ने आपड़े जेटली काकलू दी करी जेटला जेटला नम्रथ ही ने भजन करी तेटलाज भगवान वदू राजी थाएचे भगवान नी सामे माथू उच्यू राखी ने हुँकों एम हुपत साथे भजन करना क्यारे भगवान ने राजी करी शक्तो नाथी येटले आजे आपड़ेक नानी चार चार दुना आठध लाइन गई शो आको भजन थी कावना आठध लाइन गई शो पढ़ मज़ा आउशे तमने शम्भू शर्ने पड़ी मागू घडी रे घड़ी कस्ट कापो दयाकरी सिवदर्शन आपो शम्भू शर्ने पड़ी मागू घडी रे घड़ी कस्ट कापो दयाकरी सिवदर्शन आपो तो शिव केवा? केवा शिवना दर्शन जोईए आपड़े तमो भक्तो ना भय हर नारा तमो भक्तो ना भय हर नारा शूब सवनू सदा कर नारा शूब सवनू सदा कर नारा हूँ तो मंद मती हूँ तो मंद मती भक्ती ही नम क्रिया ही नम बुद्धी ही नम सुरेश्वरा आपड़े छेवटे पुजा नांते आपड़े भगवान ने कही है छे यह जवाद चाहिए है हूँ तो मंद मती तारी अकड़े गती कस्ट कापो दया करी शिवदर्शन आपो अवे शिवजी नो वणना ना अवे शिवजी के वाद तो अंगे बस्म स्मशान नी चोड़ी संगे राखो सदा बूत तोड़ी काने शंक धर्यो कंठ वीश भर्यो अमरित आपो कंठ वीश भर्यो अमरित आपो दया करी शिवदर्शन आपो शंबू शरने पड़ी मागू घडी रे घडी कस्ट कापो दया करी शिवदर्शन आपो दया करी शिवदर्शन आपो दया करी शिवदर्शन आपो इतले तो यहना माटे अपने हम्मेशा कहिए छे के जन्यक जेकई होए शिवदर्शन आपो शिवदर्शन आपो दूख पड़वा देतो नतिक यहनो जेकई दूख होए यहनो निकालाज करमना दूख तो बदाने बुगवा परेज़े पर यह अवुच अकस थे जाएजे और यह टले आपणे पवित्र स्रावण मास मां भगवार्ण बोड़िया शंबुनिया आराधना करीएजे शावण माजमा के मारा आद्ना करवी आपणे चर्चा करी गयाँचे आए मुहिनों छे जारे समुद्र मंतन माथी वीष्ट निकलियु तो और भगवान ए वीष्ट नू पान करियु त्यारे ए वीष्ट तो अमने कंठमा राखी जी दु पड ये वीश जारे निकलिऊ ये प्रत पेर श्रावण महिनानों पेलो सुम्बर अरे पछी भगवान ने अंगे जे बलतरा थाये तकलिप पड़े ये न थाये माटे देवोय सतत जलाविशेक करेओ अरे एरी तेनी आराजना करी श्रावण माँ जैने आपड़े उद्धार्या छे जो ये हड़ा हड़े मने नई पिदू होत त्राणे लोक न नास्ताई जात ना अपड़े होत न देवो होत न दानेवो होत तो ए आ श्रावण महिनों एटले इना वे एक रिते कई है तो बोलिया संबुने याद करे अने य यहर पिदू तो पिदू कंठमा राख्यों निलकंठ केवाया अमने बदा ने तार्या तो तमने पीडा थाई छे तो हमें यहने जडा भिशेक थी यहने दूदनों अभिशेक करीने क्याक श्रडीना रसनों अभिशेक करीने क्याक अन्या भलना रसनों अभिशेक करीने अम तमारी आराधना करीशो तमें अमारा दुख कापजो अमें तो मानसोचे अमने समझर पड़िये रिते तमारू दुखोचु थाए मन प्रहतना करियेज आ प्रहतना करवानो महिनो आ थैंक्सगिविंग नो महिनो अ भगवाने याद करवानो महिनो यानो अभर्मानवनो महिनो यानी उपास ना करवनो महिनो यानी आराध्ना करवनो महिनो जाते देर थी शुद्ध रहिने विचारो थी शुद्ध रहिने उपुवास करीने मिताहरी रहिने भगवार ने भजवारो महिनो येटले शावर महिनो आजे आपड़े भगवार ना निराकार स्वरुपनी वाद करी वली पाचिर बीजी कोई वाद से उपुराण मां थी लहीने आगल वाद चलाईशु ओम नमस्षिवाई, ओम नमस्षिवाई, ओम नमस्षिवाई